एनसीईआरटी एक्सरसाइज पे अब हम काम करने वाले हैं। चैप्टर हमारा खत्म हो चुका है, तो शुरू करते हैं जी इसका पहला question. What is the basis of modern periodic table? तो इसका आंसर बड़ा सिंपल है, एटॉमिक नंबर। मोजलेज लॉ को ओबे करते हुए physical and chemical properties of the elements are the periodic function of their atomic numbers, जिसमें आपने एक, अ, फॉर्मूला भी सीखा था, clear, root nu is equal to Z A Z minus B, ठीक है जी। In terms of period and group where would be you locate the element 114? तो बड़ा आसान सा काम होता है कि 14 नंबर को कहां रखना है। 32 सब्ट्रैक्ट करें तो इसमें से जो आपका नंबर बनेगा वो बनेगा 82। अब आप फिर 32 सब्ट्रैक्ट करें तो बनेगा 50। 50 में से 18 सब्ट्रैक्ट करें तो आप एग्जैक्टली पहुंच रहे होंगे 32 पे। फिर 18 सब्ट्रैक्ट करें फिर 14 पे, फिर 8 सब्ट्रैक्ट करें आप पहुंच रहे होंगे 6 पे। तो कहीं ना कहीं आप कार्बन फैमिली पे हैं, तो इसको फोर्थ ए के अंदर फोर्टींथ ग्रुप के अंदर पी ब्लॉक एलिमेंट्स में रखा जाएगा। Write the atomic number of the element present in the third period 1 2 3 and seventeenth group. ये तो खाली पड़ा हुआ है, हाइड्रोजन हीलियम ही इसके अंदर, यहां फ्लोरीन है और यहां क्लोरीन है। Seventeenth group of the periodic table, तो इसका एटॉमिक नंबर 17 है and element present in the, write the atomic number third period and seventeenth group. ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। Why do elements in the same group have similar physical and chemical properties? Similar physical and chemical properties की वजह क्या है? तो similar physical and chemical properties की वजह जो है, similar physical and chemical properties की जो वजह है वो है कहीं ना कहीं एक तो magic numbers two double eight double eighteen double thirty two, ठीक है जी, मैजिक नंबर्स। और अगर मैजिक नंबर्स के बाद आप बात को बोलना चाहते हैं तो बोल सकते हैं physical and chemical properties of the elements are periodic function of their atomic numbers. Periodic function मतलब after a certain interval we can observe the repetition of properties. तो उसकी वजह है कहीं ना कहीं रिपीटेशन होना, सेम एक रिपीटेशन होना two double eight eighteen eighteen thirty two thirty two. चलिए पांचवें में चलते हैं। What do you understand by isoelectronic species? ऐसे आपके पास स्पीसीज जिनमें इलेक्ट्रॉन्स का नंबर सेम हो। ठीक है जी। Name a species that will be isoelectronic with each of the following atom और ion. Name a species that will be isoelectronic with each of the, तो शुरू करते हैं जी यहाँ से सी माइनस फोर, यहाँ एन माइनस थ्री, यहाँ आपके पास ओ माइनस टू, यहाँ फ्लोराइड लिख लेंगे, नियोन है, सोडियम टेन है, एम जी प्लस टू है, एल्यूमिनियम प्लस थ्री है। तो ये एक आइसोइलेक्ट्रॉनिक सीरीज का पूरा के पूरा सेट आपके सामने रखा हुआ है। तो ये सेकंड पीरियड के मेंबर है, और अगर किसी का एटॉमिक नंबर कम है तो इलेक्ट्रॉन ऐड करके उसमें इलेक्ट्रॉन्स का नंबर टेन कर दिया जाता है। तो नियोन के रेफरेंस में सभी के सभी टेन इलेक्ट्रॉन्स हो गए, eleven minus one, twelve minus two, thirteen minus three, nine minus में एक ऐड कर दिया है, ऐसे चलता रहेगा। Explain why cations are smaller. भाई ईएनसी बढ़ गया क्योंकि हमने सीखा हुआ है कि साइज को, रेडियस को एक्सप्लेन करने का तरीका होता है कि हम प्रोटॉन्स के नंबर को क्या कर दें जी, कम कर दें। तो अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक रेफरेंस में सिखा रहा हूं तो ई बाई पी है, और जस्ट रिवर्स समझा रहा हूं तो पी बाई ई है। तो जब आप केटायन में बोलेंगे प्रोटॉन्स बढ़ने से साइज घट जाएगा, ईएनसी भी आप बोल सकते हैं। साइज का ईएनसी से इनवर्स का रिलेशन है, और जस्ट अपोजिट हुआ एनायन के अंदर। Explain why cations are smaller, तो भाई ईएनसी बढ़ गया। What is significance of the term isolated? भाई आइसोलेटेड का सिंपल मतलब है, ग्राउंड स्टेट का सिंपल मतलब है कि कहीं ना कहीं उसका अपने सराउंडिंग के साथ कोई इंटरेक्शंस नहीं है। तो जो भी एनर्जी इलेक्ट्रॉन निकालने में लगी या जो भी एनर्जी इलेक्ट्रॉन ऐड करने में इवोल्व हुई, एब्जॉर्ब हुई, जो भी हुआ अकॉर्डिंग टू द एलिमेंट, तो वो प्योरली आयोनाइजेशन या इलेक्ट्रॉन गेन ही रही हो। ऐसा ना हो कि आप सॉलिड लेके बैठ जाएँ, फिर हीट ऑफ फ्यूजन दें, फिर उसके बाद आप उसको हीट ऑफ वेपराइजेशन दें, देन उसको हीट ऑफ एटोमिजेशन दें। यहां आइसोलेटेड हो गया, नो इंटरेक्शन विद सराउंडिंग्स। और ग्राउंड स्टेट का मतलब है इलेक्ट्रॉन अपने n is equal to one ground state में हो। While defining ionization enthalpy and electron gain enthalpy, isolated का मतलब है no interactions with surroundings. Among the second period elements of the actual ionization elements, the actual ionization enthalpies are is in order. यहां मेरे पास लिथियम, ये लो जी गड़बड़ हो गया, यहां मेरे पास गड़बड़ हो गया। क्यों गड़बड़ हो गया आपको पता ही है, क्योंकि यहां मेरे पास पेनिट्रेशन, और यहाँ गड़बड़ होने की वजह हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन, और ये हाईएस्ट है, इसकी वजह मैंने बताया पेनिट्रेशन है, और इसकी वजह मैंने आपको बताया हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है। Which of the following pairs of element would have a more negative electron gain enthalpy? साफ है, ऑक्सीजन फ्लोरीन में से फ्लोरीन का होएगा when we move left to right the EA increases. Fluorine chlorine, क्योंकि फ्लोरीन का साइज छोटा था, यहाँ टू पी में इलेक्ट्रॉन ऐड करने थे, जबकि क्लोरीन के थ्री पी में इलेक्ट्रॉन ऐड करने कंपेरेटिवली आसान है। What is the basic difference between the terms electron gain enthalpy and electronegativity? Electron gain enthalpy का मतलब है इलेक्ट्रॉन का एडिशन, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब है इलेक्ट्रॉन पे अट्रैक्शन। जब आपके पास बॉन्डिंग हो, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। Write the IUPAC name of 116, un ununhexium, ठीक है जी। Explain shielding and effective nuclear charge. आपको बताया पहले मैंने कि अगर मैं कोई भी एटम्स का इस तरीके से एक कॉन्फ़िगरेशन यूँ मान के चले शेल टू शेल, अगर मैं डिस्क्रिप्शन लिख दूँ शेल टू शेल में अगर डिस्क्रिप्शन लिख दूँ तो जो इनर इलेक्ट्रॉन्स हैं वो आउटर इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल कर रहे होते हैं। आप थियरी में जाकर भी चेक कर सकते हैं, ईएनसी को एक्सप्लेन कर रखा है। तो जो रिपल्शन लगा, जो रिपल्शन लगा इंटर इलेक्ट्रॉन का, इनर इलेक्ट्रॉन्स का आउटर पे जो रिपल्शन लगा, उसको आप लोगों ने शील्डिंग बोल दिया। शील्ड का मतलब होता है बचा लेना, स्क्रीन कर लेना, बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को अंदर वाले न्यूक्लियस के इफेक्ट से स्क्रीन कर लेना, बचा लेना, उसी को आपने बोला हुआ है शील्डिंग। और कहीं ना कहीं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हुआ, Z effective is equal to Z minus sigma. जो जेड इफेक्टिव है, जो जेड इफेक्टिव है वो बचा हुआ net charge of the nucleus on the outermost electron है ड्यू टू रिपल्शन स्क्रीनिंग। लीजिए, अब हमें कहा गया कि which block of the periodic table do not contain non metal metalloid, तो भाई सीधा सीधा डीएनएफ ब्लॉक। एटॉमिक रेडियस और इसके टाइप सिखा दे, तो मैंने आपको सिखाया था वैंडरवॉल, मेटेलिक, कोवलेंट, और उसके बाद हमारे पास है आयोनिक। तो मैंने इसका एक कोड बना के दिया था आपको V M C I, V M C I. Explain the factors which affect ionization energy of the element. तो आयोनाइजेशन एनर्जी को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं, तो ये आयोनाइजेशन एनर्जी लिखा जी। साइज जितना छोटा आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा, ईएनसी जितना ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी उतनी ज्यादा, स्क्रीनिंग जितनी ज्यादा, रिपल्शन मतलब इलेक्ट्रॉन को धक्के मिल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इजीली बाहर चला जाएगा। Stability of half and full filled जो नाइट्रोजन वाले ग्रुप पे लगी थी, stability of half and full filled configuration.
और इसके बाद अगर हम बात को सीखें और समझें तो वो हमारे पास है पेनिट्रेशन। पेनिट्रेशन बेरिलियम और बोरोन वाले सेट पे लगा था, तो ये आयोनाइजेशन एनर्जी को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स हैं। लीजिए, which of the following doesn't reflect the periodicity of the elements? Metallic, ionization, electron, ये सब पीरियोडिक है, लेकिन ये वाला जो है एन बाई पी रेशियो, इसमें कोई भी पीरियोडिसिटी नहीं है। Effective nuclear charge for outermost electron is maximum for which of the following? When we move from left to right, beryllium, boron carbon, nitrogen oxygen, fluorine neon. Left से राइट जाने से ईएनसी का वैल्यू क्या होता है? बढ़ता है। तो सबसे लास्ट में कौन है? फ्लोरीन, जो सबसे स्मॉल साइज का है, उस पर मैक्सिमम ईएनसी लग रहा है। लीजिए, which of the following species has maximum electron affinity? Electron को लेकर सबसे अच्छा भाईचारा किसका है? तो सिंपल, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ईएनसी का डायरेक्टली है, तो ईएनसी किसकी ज्यादा है? केटायन की। Cation has a unique tendency to accept the electron, तो ये आंसर आपके पास मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी आ जाएगा। केटायन और अगर एनायन हो गया तो गेम उल्टा हो जाना है। चलिए, the correct order of increasing atomic size of element, nitrogen, fluorine, silicon, phosphorus. तो नाइट्रोजन यहां लिख दिया गया, फ्लोरीन यहां लिख दिया गया, सिलिकॉन, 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 कार्बन के नीचे सिलिकॉन लिख दिया गया और फास्फोरस यहां लिख दिया गया। बस हमें समझना है कि इसकी एटॉमिक रेडियस, तो लेफ्ट से राइट जाने से साइज कम होता है, तो फ्लोरीन तो सबसे टॉप पे आ नहीं सकता, तो जहां जहां फ्लोरीन है उसको काट दें हम लोग, जहां जहां फ्लोरीन है उसको काटते हैं हम लोग। क्लियर ना? फ्लोरीन को जहां ज्यादा दिखा रखा है, फ्लोरीन का ज्यादा वो काटते हैं हम लोग। अब सोचो लेफ्ट से राइट में फास्फोरस सिलिकॉन में से सिलिकॉन का साइज छोटा और फास्फोरस का आ, सिलिकॉन के बाद मुझे इसको थोड़ा सा कार्बन सिलिकॉन और एक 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 हल्का सा मैं आपको वापस बता रहा हूं कि कहीं ना कहीं मेरे पास कौन कौन है, नाइट्रोजन सात नंबर पे, फ्लोरीन नौ नंबर पे और सिलिकॉन यहाँ कार्बन मिलेगा मुझे, कार्बन नाइट्रोजन सिलिकॉन यहाँ फोर्टीन नंबर पे और फास्फोरस इसके नीचे मिलेगा। तो लेफ्ट से राइट गए, लो जी कार्बन नाइट्रोजन और कहीं ना कहीं फ्लोरीन जहां टॉप पे वो आंसर है नहीं, जैसा कि मैं आपको लगातार बताता रहा हूं, तो फास्फोरस सिलिकॉन से छोटा है, लो जी, तो सिलिकॉन जहां भी टॉप पे दे रखा है वो आपका आंसर बाय डिफॉल्ट बन जाना है, तो इसका सी आंसर बन रहा है। लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप पढ़ रहे हैं, For which of the following electronic configuration ionization energy will be maximum. Ionization energy कहाँ मैक्सिमम है? तो साफ सी बात है, पहले इनको आप एटम्स में बदल लें। ये आपका एल्यूमिनियम है, ओके, ये आपका सिलिकॉन है, ठीक हो गया, ये फास्फोरस है। यहाँ चलते चलते 18 एंड 10 ये 33 हो गया है, ठीक है जी। 33 पे आपको पता है आर्सेनिक आता है। तो एक काम करते हैं, इनको सेट कर लेते हैं अपने periodic table के अकॉर्डिंगली। तो एल्यूमिनियम के बाद सिलिकॉन आना आपको पता ही है, और उसके बाद फास्फोरस और then arsenic आना है। टॉप से बॉटम जा रहे हो, एक बात तो आपको पता है, और पूछा भी उसने इलेक्ट्रॉन, अ, कॉन्फ़िगरेशन के बेस पे आयोनाइजेशन एनर्जी है। तो अगर आप थोड़ा सा देखें तो लेफ्ट से राइट जाने से आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है, और फास्फोरस आर्सेनिक में जो टॉप से बॉटम जाओगे तो ये आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज करती है। तो एल्यूमिनियम सिलिकॉन फास्फोरस, फास्फोरस सबसे ज्यादा है, और फास्फोरस आर्सेनिक में से भी फास्फोरस ज्यादा है, और वैसे भी हाफ फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है, तो सी आंसर आपके पास यहाँ टिक लग जाएगा। चलिए, correct order of second ionization energy of carbon, nitrogen, oxygen and fluorine. Carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. ये काम करते हैं, one S two two S two P one कर देते हैं इसको, one S two two S two P two कर देते हैं इसको, one S two S two P three कर देते हैं इसको, one S two two S two P four कर देते हैं इसको। अब जो कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास नए आए हैं, ये बोरोन लाइक हो गया है, ये आपके पास कार्बन लाइक हो गया, ये नाइट्रोजन लाइक हो गया, ये ऑक्सीजन लाइक हो गया। लेफ्ट से राइट जाते हो तो बोरोन से कार्बन का ज्यादा ही, लेकिन जब इसके बाद जाते हो ना तो कहीं ना कहीं जो आपके पास आंसर है वो नाइट्रोजन का ऑक्सीजन से ज्यादा है। तो सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी ऑक्सीजन को क्रेडिट जाएगा सबसे ज्यादा का। तो ऑक्सीजन जहाँ भी टॉप पे लिख रखा हो, ऑप्शन देख के पता चल रहा था कि ऑक्सीजन आना है। ऑक्सीजन के बाद जो हमें एलिमेंट मिलेगा वो फ्लोरीन मिलेगा, then after nitrogen, और कार्बन में से वो नॉर्मल वाला ही रहना है कार्बन, नाइट्रोजन में से nitrogen and carbon. Choose the correct order of size. तो सबसे पहले हम देख लें, when we move from top to bottom, size हमेशा क्या होता है, टॉप टू बॉटम ग्रुप में बढ़ता है। तो P minus three O minus two bromide, तो जिसपे जितना negative charge, simple electron by proton ratio से चले तो इलेक्ट्रॉन हमारे पास जो O minus two है वहाँ 10 है, प्रोटॉन 8 है, ये O minus two की बात है, ठीक हो गया। तो फास्फोरस में तो और भी कमाल हो रखा है, फॉस्फाइड मतलब इलेक्ट्रॉन्स का नंबर 15 है, प्रोटॉन हमारे पास 18, सॉरी यहाँ 15 ही है। और ब्रोमाइड लिखता हूं मैं तो इसमें मुझे 36 बाय 35, तो जहां भी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का रेशियो बढ़ गया, जहां भी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का रेशियो एक्सट्रीमली हाई हो गया, वो साइज में सबसे बड़ा हो जाना है। तो ऑप्शन बता रहे होते हैं कि आंसर फॉस्फाइड ही बेहतर रहेगा। फॉस्फाइड ये भी गलत हो गया, फॉस्फाइड यहां ज्यादा है। अब हमें देखना है कि जो हमने कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से लिखा है इसको, उसमें phosphide should be on top, phosphide should be on top, तो और कोई ऑप्शन आपके पास बचता ही नहीं इसके अलावा। Phosphide should be on top, ठीक है जी। फॉस्फाइड बॉटम पे तो हो नहीं सकता ना, फॉस्फाइड बॉटम पे तो हो नहीं सकता। चलिए, Decreasing ionization potential of K C A B A, K का मतलब 19 नंबर पे हो गया, ठीक है जी, के का मतलब 19 नंबर पे आपके पास आ गया। हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात अगर हम करें तो पहले decreasing ionization potential of K C and B A है, तो यहाँ पोटेशियम के बाद कैल्शियम 20 नंबर पर आएगा, और जो कैल्शियम है फिर वहां से स्ट्रोंशियम एंड then barium यहाँ आएगा। तो आप खुद सोचिए कि बेरियम तो साइज में बहुत बड़ा है, तो आयोनाइजेशन एनर्जी इसकी क्या होने वाली है, कम होने वाली है। तो कैल्शियम से तो कम, कैल्शियम से कम बेरियम, कैल्शियम से कम बेरियम, कैल्शियम से कम बेरियम और कैल्शियम से कम बेरियम। अब फोकस पे सी ए बी ए के, के सी ए बी ए रह गया। अब अब देखें जो पोटेशियम है उसका साइज बड़ा है तो कैल्शियम से कम होना चाहिए, कैल्शियम से कम के, कैल्शियम से ज्यादा के, तो ये गलत हो गया। That's why आपका आंसर यहाँ आ गया। और पोटेशियम वैसे भी जो इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है वो एस वन वाला है, साइज में भी लार्ज है, इसीलिए हम पोटेशियम को आंसर देने वाले हैं। Of the following element which possess the highest electron affinity, तो इस पर हम काम करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर, ठीक है जी।